वेल हलो गाईस कैसे हो आप सोभी लोग स्वागत है तुम सभी का अनिमे 7 में आज हम बात करने जा रहे हैं मोनो गातारी सीरीज के बारे में बट उस से पहले अगर तुम मेरे चैनल पे ने हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यार एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले क्यों न हम इसके प्लॉट के बारे में बात कर लें तो देखो यार प्लॉट कुछ ऐसा होता है कि जो हमारा मेन करेक्टर है जिसका नाम कोयमीन अररागी है वो एक वेमपायर होता है मतलब हाफ वेमपायर और हाफ आथा देखने को जबने के जहां एक वाइचने को देंक सब्सक्राव साई हुझा आप जेखने को मिलेंगा यहां जाएनियों को ले घ्र Corinthians देखने को मिलेंगा वहां कर सिसदेखने को मिलिग तो इस स्थितने भी उन्होंने वाईपी यूज जो को लिए फीर ऑ्र गर्ल्मा होती है उनको सारों को दूर करता है and this is a pretty much about its plot plot इतना जदा complex नहीं है बट जो चीज़े इस एनिमे में दिखाई गई वो बहुत ज़दा complex है क्योंकि कई कई बार जो scenes होते हैं फिर कई कई बार जो events होते हैं वो तुम्हें समझ नहीं लगेंगे एंड अगर तुम्हें इस anime को अच्छे से देखना है या फिर समझना है पूरी तरीके समझना है तो तुम्हें अच्छे से concentrate करना पड़ेगा कि बहुत बार इसमें ऐसे philosophical चीज़े यूज़ की जाते हैं डिफाइन करने के लिए किसी भी situation गो जो कि तुम्हारे सेर के ऊपर से निकल सकता है अगर तुम अच्छे से अपने ब्रीन का यूज़ नहीं कर रहे है उस anime में देखने में and basically यह comedy anime भी है तो इसमें तुम्हें बहुत जदा dark humor देखने को मिलेगा and वो कही की बारी समझ भी नहीं लगता है अगर तुम concentrate नहीं करोगे तो अगर इस anime को तुम्हें से enjoy करना और समझना है तो तुम्हें सच में concentrate करना पड़ेगा and यह basically एक sub anime है मतलब इसका तुम्हें कोई भी डब देखने को नहीं मिलेगा पता नहीं ऐसा क्यों but I think इनोंने कभी डब में इसे translate ही नहीं किया and इसके subtitle में इतने जदा heavy words होते है heavy words in the sense कि बहुत सारे ऐसे words इनोंने use कि होते हैं जो कि हमने कभी ना सुने हैं ना कि हम कभी future में सुनेंगे किसी भी anime से but and जब भी वह awards आते थे मुझे गूगल पर जाना पड़ता था ताकि मैं देख सकूं कि आखिर इसका meaning क्या है ताकि मैं इस पूरे तरीके से anime को समझ सकूं अगर तुम हर किसी भी अगर तुम किसी भी MC की बात करोगे हरम anime में तो बैसिकली इस चुरुआत से उसकी कोई girlfriend नहीं रहती है बट अगर हम बात करें कोयो मीन अररागी जो की मोनो गातारी सीरीस का मीन करेक्टर है उसके पास एक girlfriend रहती है जिसका नाम होता है सेंजो गारा बैसिकली सेंजो गारा इस अलावा भी यहां पर बहुत सारी girls है एक चीज मुझे बहुत ज़दा पसंद है कि जितने भी girl character इन्होंने यूज के हो बहुत ज़दा सही है and तुम at the end of the anime में तुम सिलेक नहीं कर पाओगे कि तुम्हें आखिर कौन सी waifu चुननी चाहिए मतलब सच में बहुत वाइफू की बात करो throughout the anime में तो मुझे दो वाइफू की बहुत ज़दा पसंद है सबसे पहले हाने का वह सुबा सा जो कि हमारे में करेक्टर की classmate and friend रहती है and उसे advice देती रहती है because she is quite intelligent and she knows pretty much everything अगर वाइफू की में बात करो तो उसका नाम शीनोबू and नहीं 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 इस anime में जितने भी side character use किये गए हैं चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो बहुत ज़्यादा सही है और तुम कहीं भी bad character find नहीं कर पाओगे इसमें जितने character development दिखाए गया है throughout the episode इस anime के वो बहुत ज़्यादा सही है और एक character को उन्हों अच्छे से design किया हुए जिस में तुम कहीं भी खामिया धूंड नहीं पाओ बहुत सारी लोग क्या गरता है इस anime को drop कर देते इसले नहीं क्योंकि यह anime बहुत ज़्यादा बोरिंग गया फिर बेकार बट इसले क्योंकि उन्हें यह anime समझ नहीं आता इस anime को थोड़ा सा time दो थोड़ा सा concentrate करोगे इस anime मे and basically मैं भी इसे drop ही करने वाला था एक पॉइंट पर हानिकावा एंड शीनोबू जैसे मैंने का मेरी फेवरिट वाइफू है इस anime में उन डोनों की वज़से मैंने इस anime को देखा विकॉज जो भी हारम anime देखना पसंद करता है उसे हारम anime में सिर्फ एक चीज पसंद आती है वो है वाइफू एंड हां वो उसके लिए कुछ भी करेगा चाहिए उसे दस सीजन देखने पड़े मों देखेगा तो हां मैंने भी देखे थे उन्हीं के करेक्टर के लिए बहुत सारे अनिमे के लिए जो कि मैंने स्पेसिफिकली किसी करेक्टर के लिए देखी थी एंड ह जया थोड़ा थोड़ा इंटरस्स बना एंड हां यह फर्स लीजार जान तो ओविसली वाइफू देखने को मिलेग नहीं कि हर एक लिए जो डिकाई जाए कि यह सारी सीजन को मिलें गया तो पहले सीजन कि मोच्तरी में भी तीसरे सीजन में खुल सकती है तीसरे सीजन की मि हाइ इसका वह जगा चॉड़र है वह जगा इसका आपक चेक आउट करोगे तो तुम्हें कि मिल जाएगा बट शुरुवाद करनी हैं पाके मोनोागातरी जो सबसे पहले आई थी एंड है मैंने भी वहीं से शुरुआत की थी तो अगर तुम्हें शुरुवाद करना है इस आ अगर तुमने निसे कोई जो रोमेंस अन हेरम अगर तुमने देखा ए तो इसको भी शाफ्ट स्टूडियो नहीं अगर तुमने उसके ऐनिमेशन अच्छी लगती है तो यह देफिनिटली आपको मोनोगातरी सिरीजब भी जितने भी अर्ट स्टाइल वह सारी अच्छी लगे तो एनिमेशन के मामले में तुम बिलकुल भी डिसपॉइंट नहीं हों अगर ऐसे एनिमे के बारे में बात करूं तो देखे है एक वर्थ वॉचिंग है जिसमें तुम्हे अच्छे कासे करेक्टर दिखाए जाते हैं थ्रूआउट अपीसोड और एनिमे इसकी बहुत वाइफू जो कि all-most Pixar max ने न होती है जो लोग hier मैं न मैं देखना पसंद पका पसंद युग साड़ा मैं कि अगर तुमने इसका वाचभर नहीं देखा गूगल पे नहीं तुमें अंडरस्टेंड के से लिए बहुत Lao절 कгоं फालो नहीं यह पढ़े जितनेभी मिस्टई से चीजर दिखनता भिग जारएंग पड़िन चीजर से पम्त हैं और प्रडम करे bankruptcy जातेमे पे इसके कि अनीमे बहुत एंग मेह चाहिए चाहिए तूह भात वर देखना ऐख्यकर अपुछ से अबंzepन कि यह इसेरोगount एंगाई म निए से डॉप कर दिया तो तुम बहुत ज़दा पस्टा होगे कूकि यह सीरीस बहुत ज़दामेजिंग एंड यह सीरीस को कभी डॉप नहीं किया गया है मुझे पता यसा क्यूं किया गया बट अगर जोको भी से डॉप जो कोई भी ऐने में डब में देखता उसको फोड़ कि तूम्हेडाप्ट होने में इसके अनिमे के वज़ए सारे कॉम्पलिकेशंस हैं । जो कि तुम्हें थूरू आउट देने में में देखने का मिलेंगे I hope so कि तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी अगर ये वीडियो पसंद आती है, थोड़ी से भी पसंद आती है तो वीडियो लाइक ज़रूर कर दीना इचैनल पे नहीं हो और अभी तक सबस्क्राइब नहीं कहा तो चैनल को सबस्क्राइब कर दीना मिलते किसी और वीडियो में तब तक के लिए सायोनारा